Chanakya IAS academy में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे joshimath के बारे में, जो कि लगातार चर्चा में बना हुआ है। बद्रीनाथ हेमकुंड साहिब का गेटवे कही जाने वाली आदि शंकराचार्य की तपस्थली joshimath की भूमि लगातार धंस रही है। मकान, होटल जमींदोज होने लगे हैं। ऐतिहासिक नरसिंह मंदिर में भी दरारें आ गई हैं। अब तक 678 मकानों में दरार आ चुकी हैं। ये मामला सुप्रीम कोर्ट में भी चला गया है। सुप्रीम कोर्ट ने joshimath पर दायर की गई याचिका पर तत्काल सुनवाई से इनकार कर दिया है। कोर्ट 16 जनवरी को इस मामले की सुनवाई करेगा। सुप्रीम कोर्ट ने इस पर कहा है कि लोकतंत्र के जरिए चुने गए संस्थान हैं जो इस मामले को देख रहे हैं। हर मामला हमारे पास लाना जरूरी नहीं है। अब यहाँ पर सबसे बड़ा सवाल ये है कि आखिर joshimath धंस क्यों रहा है। वैज्ञानिकों के इस पर अपने तर्क हैं और सरकार के अपने तथ्य हैं। joshimath को लेकर चार प्रमुख शोध हो चुके हैं, जिसमें अलग-अलग समय पर शोधकर्ताओं ने अलग-अलग कारण बताए हैं। तो आइए इन सब पर हम बात करते हैं। सबसे पहले देखते हैं पांच प्रमुख कारणों और अब तक इन कारणों पर को बताने वाली पांच रिपोर्टों के बारे में। विष्णुगढ़ हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट, इसके बारे में जुलाई 2022 को चार भूवैज्ञानिकों का एक शोध पत्र toward understanding the cause of soil creep and land subsidence around historical Joshimath town जारी किया गया था। इसमें उन्होंने कहा था कि यहाँ पहाड़ी ढलानों को काट कर बहुमंजिला इमारतें खड़ी कर दी गई हैं। Tapovan Vishnugad hydro electric project की टनल joshimath के नीचे करीब एक किलोमीटर की गहराई से गुजर रही है। उनका कहना था कि यह सुरंग joshimath में आसपास के लिए कभी भी मुश्किल पैदा कर सकती है। वहीं 25 मई 2010 को करंट साइंस शोध पत्रिका में प्रकाशित शोध पत्र में भी स्पष्ट किया गया था कि परियोजना की टनल बोरिंग मशीन की वजह से पानी का रिसाव बढ़ रहा है, जो भविष्य के लिए खतरनाक संकेत है। इसके अलावा ड्रेनेज और सीवेज व्यवस्था भी एक कारण है। पिछले साल 16 से 19 अगस्त के बीच राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण की एक टीम ने joshimath का सर्वेक्षण किया था। शोध के बाद नवंबर माह में 28 प्रश्नों की रिपोर्ट सरकार को सौंपी गई थी। इसमें उन्होंने माना था कि joshimath के नीचे अलकनंदा के कटाव के साथ ही सीवेज और ड्रेनेज की व्यवस्था न होने से पानी जमीन में समा रहा है, जिससे जमीन धंस रही है। भूस्खलन क्षेत्र में बसा शहर है ये। 1970 में अलकनंदा में बाढ़ आई थी। यूपी सरकार ने 1976 में वैज्ञानिकों की 18 सदस्यीय कमेटी का गठन इस पे किया था। कमेटी ने अपनी रिपोर्ट में माना था कि joshimath भूस्खलन प्रभावित क्षेत्र है, इसके ढलानों से किसी तरह की छेड़छाड़ नहीं की जानी चाहिए। भूस्खलन इलाकों में पेड़ ना काटे जाएं, पहाड़ी ढलानों पर पौधारोपण किया जाए, पाँच किलोमीटर के दायरे में किसी प्रकार का खनन ना किया जाए।
इसके अलावा अनियंत्रित निर्माण कार्यों का बोझ भी यहाँ पर है। जून 2013 की केदारनाथ आपदा के बाद सुप्रीम कोर्ट ने एक विशेषज्ञ समिति का गठन किया था, जिसने अप्रैल 2014 में अपनी रिपोर्ट सौंपी थी। रिपोर्ट में मैन सेंट्रल थ्रस्ट से ऊपर के क्षेत्रों को बांध परियोजनाओं से मुक्त रखने, पहाड़ों में वन कटान, सुर, सुरंग निर्माण आदि के मद्देनजर क्षेत्र में हाइड्रोजियोलॉजिकल प्रभावों का अध्ययन करने की सिफारिश की गई थी। उस दौरान एनजीटी, हाई कोर्ट और राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन संस्थान सभी ने बेतरतीब विकास गतिविधियों को रेसिपी फॉर डिजास्टर घोषित किया था। इसके बाद वर्ष 2014 में उत्तराखंड सरकार ने अपना क्लाइमेट चेंज एक्शन प्लान जारी किया। इसमें धारण क्षमता के आधार पर ही पर्यटन तीर्थाटन की नियमावली जारी की गई। तो इससे स्पष्ट होता है कि या तो यहाँ पर नियम अच्छे से लागू नहीं हुए और ये कारगर साबित नहीं हुए। इसके अलावा कारण है अलकनंदा नदी में हो रहा भूकटाव। पिछले साल जिस विशेषज्ञ समिति की रिपोर्ट में यह तथ्य भी सामने आया था कि joshimath शहर के नीचे अलकनंदा नदी से हो रहा कटाव भी खतरनाक साबित हो सकता है, इस वजह से भूधसाव हो सकता है। अब हम बात करेंगे कि इन सब कारणों पर वैज्ञानिकों की क्या राय है। सबसे पहले बात करेंगे विष्णुगढ़ हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट के बारे में। 24 नवंबर 2009 में हेलंग की तरफ से लगभग 3 किलोमीटर की दूरी पर इस सुरंग में टनल बोरिंग मशीन फंस गई थी। उसके कारण सेलंग गांव से 3 किलोमीटर ऊपर पानी के भूमिगत स्रोत को उसने छेड़ दिया था। इसके बाद लगातार एक माह तक वहां पानी रिसता रहा। उन्होंने आशंका जताई कि यह पानी भी joshimath के धंसने की वजह हो सकता है। इसके अलावा तपोवन में पिछले साल जो त्रासदी आई थी उसके बाद सुरंग में पानी घुस गया था। संभवतः यह पानी अब नए स्रोत के जरिए बाहर आ रहा है। ड्रेनेज और सीवेज व्यवस्था की बात करें तो joshimath में ड्रेनेज व सीवेज का काम मजबूती से करने की ज़रूरत है। पिछले साल विशेषज्ञ समिति की रिपोर्ट आई थी, उसमें भी ड्रेनेज और सीवेज की आवश्यकता पर बल दिया गया था। इसके लिए सिंचाई विभाग ने प्रक्रिया शुरू की हुई है। क्षमता से अधिक अनियंत्रित निर्माण कार्य की अगर बात करें तो joshimath में निर्धारित क्षमता से अधिक बहुमंजिला इमारतें बनने से अत्यधिक दबाव बना हुआ है। उनका कारण है कि आवासीय एवं व्यावसायिक भवनों के अंधाधुंध निर्माण से प्रति वर्ग मीटर जमीन पर दबाव बढ़ गया है, जिससे भूधसाव को बढ़ावा मिल रहा है। अलकनंदा नदी में भी भूकटाव हो रहा है। बद्रीनाथ के उच्च हिमालयी क्षेत्र से निकलने वाली अलकनंदा और धौली गंगा के संगम स्थल विष्णु प्रयाग में दोनों नदियां लगातार दो कटिंग कर रही हैं। विष्णु प्रयाग से ही joshimath शहर का ढलान शुरू होता है। नीचे हो रहे कटाव के चलते joshimath क्षेत्र पर पूरा दबाव नीचे की तरफ हो रहा है। इसके चलते भी भूधसाव में बढ़ोतरी हुई है। अभी तक हमने जितने कारणों की बात की वो सारे मानव जनित कारण है, यानी कि विकास कार्यों की वजह से उत्पन्न हुए कारण या अन्य मानव जनित कारण है। अब हम बात करेंगे कुछ प्राकृतिक कारणों के बारे में।
uttarakhand राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के एक अध्ययन के अनुसार यहाँ भूस्खलन के लिए पेरेनियल स्ट्रीम, बर्फबारी और नीस चट्टानों का टूटना जिम्मेदार माना जा रहा है। तीनों को हम बारी बारी से समझते हैं। joshimath के नदियों से घिरे होने के कारण यहाँ जमीन के नीचे और ऊपर पानी का बहाव झरने की तरह लगातार होता रहता है। इससे धरातल पर नमी बनी रहती है। joshimath जहाँ स्थित है उस इलाके में जमीन के भीतर की चट्टानें कमजोर है और पेरेनियल स्ट्रीम से स्थिति और भी खराब हो चुकी है। इसके अलावा joshimath के ऊपर के इलाकों में काफी बर्फबारी और तेज बारिश होती है। मौसम जब खुलता है तो बर्फ पिघलती है तो joshimath के चारों ओर नदियों में पानी का फ्लो तेज हो जाता है। joshimath के अधिकतर क्षेत्रों में नीस चट्टानें हैं। इनकी सतह खुरदरी और दानेदार होती है। जमीन के नीचे चट्टानें हैं, उन्हें तीन भागों में बांटा जाता है, जिसमें सबसे ऊपरी सतह को मेटामॉर्फिक चट्टान कहते हैं। मेटामॉर्फिक यानी कि कायांतरित चट्टान होती है, यानी ये तेजी से अपना आकार बदलती है। मेटामॉर्फिक चट्टानों का सामना जब बहुत अधिक दबाव और तापमान से होता है तो नीस चट्टानें बनती हैं। नीस चट्टान अपक्षीय होती है। अपक्षीय का मतलब होता है कि प्रकृति, वर्षा, हवा, इन सब से ये टूटती कटती छटती रहती है। अपक्षय या वेदरिंग यानी पृथ्वी की सतह पर मौजूद चट्टानों में टूट फूट को कहा जाता है। इस टूट फूट के कई कारण हो सकते हैं। कई बार तेज हवाएं, तेज बहाव का पानी, पेड़ों की जड़ें या फिर तेज तापमान भी अपक्षय या वेदरिंग का कारण हो सकते हैं। joshimath में नीस चट्टानें वहां रहने वालों की सबसे बड़ी समस्या है। अगर हम बात करें इस इलाके के महत्व के बारे में तो गढ़वाल हिमालय में 1819 मीटर की ऊंचाई पर बसा हुआ joshimath तीर्थयात्रियों और ट्रैकिंग करने वालों के लिए ज़रूरी रास्ता है। पूरब में डकनाला, पश्चिम में करमनासा, उत्तर में अलकनंदा और दक्षिण में धोली गंगा नदियां बहती हैं। इस इलाके में लंबे समय से निर्माण कार्य हो रहा है, जिससे शहर के आसपास के क्षेत्र में बड़े बोल्डर और अन्य चट्टानों से भूस्खलन और घरों की दीवारों में दरार जैसी समस्याएं सामने आ रही हैं। माना जाता है कि joshimath शहर मोरेन पर बसा हुआ है, लेकिन सच ये नहीं है। joshimath मोरेन पर नहीं बल्कि लैंडस्लाइड मटेरियल पर बसा हुआ है। मोरेन सिर्फ ग्लेशियर से लाए गए मटेरियल होते को कहते हैं, जबकि ग्रेविटी के चलते पहाड़ों के टूटने से जमा मटेरियल को लैंडस्लाइड मटेरियल कहा जाता है। joshimath शहर ऐसे ही मटेरियल पर बसा हुआ है। करीब एक हज़ार साल पहले यहाँ पर लैंडस्लाइड हुआ था, तब joshimath कत्यूरी राजवंश की राजधानी हुआ करता था। इतिहासकार शिव प्रसाद डबराल ने अपनी किताब uttarakhand के इतिहास में बताया है कि लैंडस्लाइड के चलते joshimath की पूरी आबादी को नई राजधानी कार्तिकेयपुर शिफ्ट किया गया था, यानी joshimath एक बार पहले भी शिफ्ट किया जा चुका है। इसके साथ ही आज का हमारा ये टॉपिक यहीं पर कंप्लीट होता है। हम कल फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। आप हमारे YouTube चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much. Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.